हे गाइस हेलो एवरीवन आज है ट्वेंटी सिक्स ऑफ़ अप्रैल कैसे हैं आप लोग? आज ट्वेंटी सिक्स अप्रैल 2020 की current affair में आपका बहुत वेलकम. प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट सुनिए और वीडियो को एंड तक सुनिएगा। कंप्लीट और एंड तक हर वीडियो को आपको सुनना है, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। और नए लोगों से रिक्वेस्ट है कि QCL को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, सब्सक्रिप्शन में हमें सपोर्ट करें और बेल आइकन को भी हिट कर लें। पसंद आए वीडियो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, अच्छे कमेंट्स ज़रूर भेजें। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लिखते हैं, हाल ही में वर्ल्ड मलेरिया डे कब मनाया गया है? वर्ल्ड मलेरिया डे कब मनाया गया है? तो अभी 25 अप्रैल को मनाया गया है world malaria day. World malaria day, ठीक। ये 2000 लगभग 2001 से अफ्रीका में तो मनाया जा रहा था, अफ्रीकन कंट्रीज़ में, लेकिन 2008 से पूरे वर्ल्ड में मनाया जाने लगा। कौन सा? World malaria world malaria day, world malaria day, विश्व मलेरिया दिवस। मलेरिया की, मलेरिया के रोग से पूरी तरह जागरूक करते हुए रोकथाम करना, यही वर्ल्ड मलेरिया डे का उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव है। अब इसको वर्ल्ड मलेरिया डे को कौन मनाता है? तो वर्ल्ड मलेरिया डे को मनाता है W H O, World Health Organization. Seventh April nineteen forty eight को इसकी स्थापना हुई। और आपसे पूछा था कि हेडक्वार्टर बताइए, हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू एच ओ और डब्ल्यू टी ओ दोनों के हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। Tedros Adhanom Ghebreyesus, Tedros Adhanom Ghebreyesus ये कौन है? ये हेड है डब्ल्यू एच ओ के। इस बार वर्ल्ड मलेरिया डे की थीम क्या है? स्टार्ट, एक minute, zero malaria starts with me. क्या है? देखें सुने, zero malaria starts with me, zero malaria starts with me. ये थीम याद रखिएगा। लास्ट ईयर जब मैंने अप्रैल का current affair पढ़ाया तो मैं आप लोगों के लिए तब भी मैंने ये आपको बताया है वर्ल्ड मलेरिया डे के बारे में। मैं ऑलमोस्ट दो तीन सालों से पढ़ा रही हूँ, लेकिन बात यह है कि एक साल से यूट्यूब पे पढ़ा रही हूँ। इससे पहले मैंने व्हाट्सएप पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया और उसके बाद जब मुझे ऐसा लगने लगा कि मुझे एम्प्लॉयमेंट की तो सख्त ज़रूरत है, तो फिर मैंने यूट्यूब पे पढ़ाना शुरू किया और लगातार स्ट्रगल चल रहा है। अब देखते हैं कि हम कब अपने आप को प्रूव कर पाते हैं, प्रूव कर सकते हैं यूट्यूब के इन फ्रंट ऑफ यूट्यूब, कब हम टर्म एंड पॉलिसीज़ को जो है टर्म मतलब उनके पॉलिसी के अकॉर्डिंग टर्म एंड कंडीशंस को पूरा कर पाते हैं। तो वन ईयर से मैं यूट्यूब पे हूँ, लेकिन मैं बहुत पहले से व्हाट्सएप पे पढ़ा रही हूँ, तो इसीलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि मैंने पहले भी पढ़ाया था।
चलें तो ये एक डे था जो 25 अप्रैल को मनाया गया। एक और इम्पोर्टेंट डे कौन सा? तो ये है वर्ल्ड डेलीगेशन डे। डेलीगेशन कहते हैं प्रति, डेलीगेट्स यानी प्रतिनिधित्व करना, डेलीगेशन प्रतिनिधि, विश्व प्रतिनिधि दिवस यानी वर्ल्ड डेलीगेशन डे, ये भी कब मनाया जाता है? तो ये 25 को मनाया गया, ये भी 25 अप्रैल को मनाया गया, यानी कि वर्ल्ड मलेरिया डे और वर्ल्ड डेलीगेशन डे ये दोनों ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को मनाए गए। आपको मालूम है 25 अप्रैल को ही ये ये जो वर्ल्ड डेलीगेशन डे मनाया गया, ये कौन मनाता है? इसको कौन मनाता है? जिसको मनाता है यूएनओ। कौन? यूएनओ, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट और ज़्यादा से ज़्यादा सुनिएगा और ध्यान से। ओके, चलें आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में अभी फाइलों के फाइल्स रेगुलेशन के लिए यानी फाइलों के संचालन के लिए कौन सा ऐप और किसने विकसित किया है? हाल ही में अभी फाइल्स रेगुलेशन के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? हाल ही में अभी फाइलों के संचालन के लिए कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो ये है ई कार्यालय। कौन सा? ई कार्यालय। ई कार्यालय ये फाइल्स ट्रांसफ़र, फाइल्स रेगुलेशन यानी फाइल ट्रांसफ़र के लिए है ई कार्यालय। इसको किसने लॉन्च किया है? C I S F, central industrial security force, central industrial security force, central industrial security force ने बनाया है ई कार्यालय। क्या है ई कार्यालय? इसमें क्या होगा, जो फाइल्स होती हैं उनको अगर टच करते हैं और वो इधर से उधर भेजी जाती हैं, लोगों को फॉरवर्ड की जाती हैं, तो उसमें कोरोना वायरस फैलने का, संक्रमण फैलने का ज़्यादा खतरा रहता है। तो इसी यानी कोविड के, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को फैलने न, फैलने में कमी लाई जाए, इसी उद्देश्य से एक ई कार्यालय नाम का ऐप डेवलप किया है सी I S F ने। और ई कार्यालय क्या है कि इसमें फाइल्स को स्टोर किया जाएगा और इसमें जिन जो जो भी अपने ऑफिस के लोग होंगे उन सबके यहाँ पर सबके पास ये इंस्टॉल होगा और आपस में जहाँ जहाँ ज़रूरी ज़रूरत होती है और ऐसे फीचर्स होंगे कि जहाँ हम फाइल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वहाँ हम फाइल को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यानी फाइल्स ट्रांसफरिंग और फाइल्स रेगुलेशन के लिए ई कार्यालय यानी ई ऑफिस, नाम क्या है? ई कार्यालय नाम का ऐप। किस नाम का? ई कार्यालय नाम का ऐप डेवलप किया है। और ये किसने बनाया है? ये बनाया है सी I S F ने, सी I S F ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में ग्रीन वॉटसन का निधन हो गया, ये कौन थे? ग्रीन वॉटसन का निधन हो गया, ये कौन थे? तो ये थे एक ऑस्ट्रेलिया के मोस्ट फ़ेमस क्रिकेटर, प्रतिष्ठित क्रिकेटर थे ऑस्ट्रेलिया के ग्रीन वॉटसन ग्रीन वॉटसन। कहीं पे आपको अगर Greece WhatsApp, Greece Greece Watson लिखा मिल जाए तो कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। कहीं कहीं ग्रीस वॉटसन भी मिला, मतलब मिल जा, मिला, लिखा मिल मिल सकता है आपको। कहीं कहीं भी, कहीं कहीं मिल सकता है ग्रीस व्हाट्सअप, वो माफ़ कीजिए व्हाट्सएप नहीं Watson, Greece WhatsApp, Greece Watson भी मिल सकता है। लेकिन मोस्टली जो सही नाम जो ज़्यादातर मिलना चाहिए और मतलब सही नाम जो मुझे लगा है कि वो क्या है, तो ग्रीन वॉटसन, क्योंकि ये आपको मोस्ट फ़ेमस है और हर जगह मिलेगा और ग्रीस वॉटसन कुछ ही जगह मिलने की गुंजाइश है। तो ग्रीन वॉटसन नाम क्या याद रखेंगे, ग्रीन वॉटसन। तो इसीलिए अगर ग्रीस भी हो तो कंफ्यूज नहीं होना है। कौन ऑस्ट्रेलिया के मोस्ट फ़ेमस क्रिकेटर हैं? स्कॉट मॉरिसन, ये ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं। कैनबरा, कैनबरा क्या है? ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल, ऑस्ट्रेलियन डॉलर, ये ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है। और ऑलमोस्ट ऑस्ट्रेलिया की population every week sixty to eighty percent games में बिज़ी रहती है, इसीलिए इसको capital of games of the world कहा जाता है। किसको? ऑस्ट्रेलिया को, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में अभी दो, हाल ही में अभी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पंचायती राज के अवसर पर कौन से दो नए ऐप डेवलप, यानी कौन से दो नए, कौन से दो नए ऐप शुरू किए हैं? हाल ही में अभी, हाल ही में अभी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पंचायती राज दिवस के अवसर पर कौन से दो नए ऐप शुरू किए हैं? देखिए, मैंने आपको कहा था दो योजनाओं को सरपंचों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया। कल पंचायती राज के बारे में काफ़ी बताया था आपको। तो ये योजनाएँ, अब जाहिर सी बात है जब लॉकडाउन चल रहा है तो ये ऑफलाइन तो कोई लागू होंगी नहीं, तो इनको ऐप के माध्यम से लागू। आजकल क्या है, हर तरह के जो भी स्कीम्स आ रही हैं, प्रोग्राम्स आ रहे हैं, जो भी जो भी योजनाएँ आ रही हैं, उस सबको कैसे लागू किया जा रहा है? ऐप के थ्रू। किसके? ऐप के थ्रू। तो पहला है ई ग्राम स्वराज। क्या? ई ग्राम स्वराज, यानी कि जो ग्राम सरपंचों को जो भी जो भी मतलब इनको फंडिंग दी जाती है, जो भी फाइनेंस दिया जाता है, उसके बारे में पूरी डिटेल को रखने और उसका यूज़ करने के लिए क्या बनाया गया है? कौन सा ऐप? ई ग्राम स्वराज। यानी वो अपने पैसे को कैसे खर्च करेंगे, जो उनको ऑडिट मिलता है, या कैसे उस पैसे का क्या यूज़ हुआ, कितना मिला और कैसे कैसे गाँव के विकास में उसको यूज़ प्रयोग करना है, तो ये ई ग्राम स्वराज के माध्यम से करेंगे। एक दूसरा ऐप बना है स्वामित्व। क्या स्वामित्व? इसमें क्या होगा कि जो मतलब जो गाँव को, विलेजेस को, जो विलेजेस में जो प्रॉपर्टी है, जो भी प्रॉपर्टी है, उसकी ड्रोन के माध्यम से उस मतलब देख रेख की जाएगी। ड्रोन कैमरों के माध्यम से देख रेख रखने के लिए ग्रामीण संपत्ति, क्या ग्रामीण संपत्ति पर, गाँव की प्रॉपर्टी पर ड्रोन के माध्यम से देखरेख करने, नज़र रखने के लिए क्या स्वामित्व ऐप, कौन सा स्वामित्व ऐप लाया गया है, ताकि लोगों को किसी तरीके का कोई नुकसान ना हो और कोविड नाइन्टीन का संक्रमण ना फैले। और ई ग्रामीण स्वराज क्या है कि जो भी गाँव को जो भी फंडिंग, जो फंड मिलेगा, जो दिया जाएगा, उस फंड के बारे में पूरा नॉलेज रखने के लिए और उस गाँव के डेवलपमेंट के लिए काम जो होगा, उस डेवलपमेंट को नज़र में रखते रखने के लिए और उसमें मतलब उसको डेवलप करने के लिए क्या लाया गया है? ई ग्राम स्वराज। ठीक है, तो ये दो ऐप अभी श्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी मतलब शुरू किए हैं। ये योजनाएँ ऐप के माध्यम से ही तो लागू होंगी। देखिए कोविड नाइन्टीन एक ऐसी समस्या है जो बहुत मतलब महामारी है, आपको तो पता ही है, तो दुनिया भर में फैली हुई है। इसलिए बेइंतहा क्वेश्चंस हैं, बेइंतहा ऐप हैं, अनलिमिटेड ऐप्स के बारे में बता रही हूँ, क्वेश्चंस के बारे में बता रही हूँ। तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि इसको निगलेक्ट मत कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको नोट करके रखना है कि कैसे भी आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे या वीडियो से रिवाइज करते रहना है, ठीक, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी किस देश ने कोरोना वायरस के लिए एक वैक्सीन बनाई है जिसमें, जिसका, या क्वेश्चन ऐसे देखिए, किस देश ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की ह्यूमन टेस्टिंग शुरू कर दी है? हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस वैक्सीन की, ये वैक्सीन का मानव परीक्षण ह्यूमन टेस्टिंग शुरू कर दी है? हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस वैक्सीन का मानव परीक्षण शुरू कर दिया है? यानी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की ह्यूमन टेस्टिंग शुरू कर दी है। तो किस देश ने? ये यूके ने, यानी यूके। देखिए, यूके के जो बोरिस जॉनसन प्रधानमंत्री हैं, वो भी अभी कोरोना वायरस में मतलब ने कोरोना वायरस पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके चलते क्या किया था, ब्रिटेन ने एक हॉस्पिटल बनाया था। किसने? ब्रिटेन ने एक हॉस्पिटल बनाया था मात्र दस दिनों में, चार हज़ार बेड वाला हॉस्पिटल, एक बेहतरीन हॉस्पिटल बनाया कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए, और टेन डेज में उसको तैयार किया, और फोर थाउजेंड बेड्स वाला ये हॉस्पिटल था। ठीक, अभी क्या है, कोविड नाइन्टीन के लिए एक वैक्सीन डेवलप की है किसने? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने, यानी जो रिसर्चर्स हैं, जो शोधकर्ता हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटीज़ के, यूनिवर्सिटी के, माफ़ कीजिए, यूनिवर्सिटीज़ नहीं यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो शोधकर्ता हैं, जो रिसर्चर्स हैं, उन तमाम शोधकर्ताओं यानी रिसर्चर्स ने एक वैक्सीन बनाया है कोविड नाइन्टीन के लिए, जिसका दावा किया है कि 80 परसेंट सक्सेस होने के चांसेस हैं इस वैक्सीन के, यानी कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट के सफल होने के, सफल ट्रीटमेंट मिलने के इस वैक्सीन के थ्रू 80 परसेंट चांसेस हैं, 80 प्रतिशत चांसेस हैं कि ये वैक्सीन सफल हो जाएगी। ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने बनाया है, रिसर्चर्स ने बनाया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये अभी यूके ने, यूके ने इसकी ह्यूमन टेस्टिंग शुरू कर दी है, जो ये कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लाई है, जो बनाई है ऑक्सफोर्ड के शोधकर्ताओं ने। यूके, यूके की कैपिटल क्या है? लंदन, और करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। और बोरिस जॉनसन, ये कौन है? बोरिस जॉनसन है प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अभी रिचार्ज साथी, वो रिचार्ज साथी वोडाफोन और आइडिया ने किसके साथ मिलकर का एक कार्यक्रम शुरू किया है? वोडाफोन और आइडिया ने रिचार्ज साथी नामक कार्यक्रम किसके साथ मिलकर शुरू किया है? हाल ही में वोडाफोन और यानी वोडाफोन आइडिया, अब ये एक ही है, पहले ये अलग-अलग हुआ करते थे, आइडिया अलग, वोडाफोन अलग, वोडा आइडिया, वोडा आइडिया का मर्जर हो गया, तब से ये एक है। तो क्वेश्चन सुनिए, वोडा आइडिया ने किसके साथ मिलकर रिचार्ज साथी कार्यक्रम शुरू किया है? वोडा आइडिया ने किसके साथ मिलकर रिचार्ज साथी कार्यक्रम शुरू किया है? तो पेटीएम के साथ। पेटीएम के साथ रिचार्ज साथी कार्यक्रम शुरू किया है किसने? वोडा आइडिया ने। यानी वोडा आइडिया ने, वोडा आइडिया ने एक समझौता किया पेटीएम के साथ और रिचार्ज का, रिचार्ज साथी अपने यूजर्स के लिए एक प्रोग्राम शुरू कर दिया। कौन सा एक योजना लागू कर दी, कौन सी रिचार्ज साथी। ये एक प्रोग्राम है एक तरह का। ये है क्या कि वोडा आइडिया के रिचार्ज को जिन लोगों के पास पेटीएम है, पेटीएम यूज़र जो हैं वो वोडा आइडिया के रिचार्ज को सेल कर सकते हैं अदर कस्टमर्स को। मतलब कैसे ये ऑनलाइन उनका रिचार्ज कर देंगे, रिचार्ज भेज देंगे, जिसपे कैश कैश बैक्स मिलेंगे, मतलब कैश मिलेगा कुछ थोड़ा बहुत वोडा आइडिया की तरफ से। यानी वोडा आइडिया के जो कस्टमर हैं, वो दूसरे कस्टमर, वो आपस, वो अपना वोडा आइडिया के रिचार्ज को सेल कर सकते हैं पेटीएम के थ्रू, पेटीएम के थ्रू। तो इसमें जो जो सेल करेगा, जो सेलर होगा, उसको क्या मिलेगा? कैशबैक मिलेगा और उसमें जिसमें कुछ कैश की मतलब इनकम होगी, वोडा आइडिया देगा वो। तो यही है रिचार्ज साथी, पेटीएम के साथ मिलकर वोडा आइडिया ने शुरू किया है। अब बात करते हैं पेटीएम की, तो विजय शेखर शर्मा ने इसको शुरू किया था। एटीएम की एक पेरेंट कंपनी है, क्या नाम है? 197 सी, सी मतलब कम्युनिकेशन, 197 कम्युनिकेशन, पूरा याद रखिए 197 कम्युनिकेशन। और 2010 में इसका जो है मतलब इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ पेटीएम का, नोएडा में हेडक्वार्टर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी भारत का कौन सा पहला राज्य वर्चुअल अदालतों की, वर्चुअल अदालतों को स्थापित करने या वर्चुअल अदालत, अदालतों के माध्यम से काम करने वाला बन गया है? भारत का पहला राज्य ऐसा कौन सा बन गया है जो जिसमें वर्चुअल अदालतों की शुरुआत की जाएगी? तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश बन गया है जिसमें अब कोर्ट्स यानी अपना अदालतें काम करेंगी और लॉकडाउन में भी अब काम चलेगा। इसमें वर्चुअल अदालत यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू काम होगा, यानी जो कोर्ट है यूपी की वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू केसेस की सुनवाई करेंगी। केसेस की पर जो है कार्यवाही जो भी कोर्ट को करनी है वो होगी, एक्शन लिए जाएँगे, जो भी कुछ है अदालत के डिसीजंस दिए जाएँगे, सब कुछ होगा। मगर केस जितने भी मुकदमों की सुनवाई होगी वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होगी। इसे यही कहते हैं वर्चुअल कोर्ट्स। क्या वर्चुअल? वर्चुअल मतलब वीडियो कॉन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू अदालतें चलेंगी यूपी की। अब ये भारत का पहला राज्य बन गया है, भारत का पहला राज्य बन गया है जहाँ वर्चुअल कोर्ट काम करेंगे, यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू अदालतें अपना काम करेंगी, कोर्ट अपना काम करेंगी। ये भारत का पहला ऐसा करने वाला बन गया है राज्य कौन? यूपी, उत्तर प्रदेश। अब ये एक और क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि जो यूपी का हाई कोर्ट है जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इलाहाबाद में। लखनऊ में खंडपीठ है, खंडपीठ तो कई जगह हो सकती है, लेकिन इलाहाबाद में है यूपी का हाई कोर्ट। इसके जो चीफ जस्टिस हैं वो कौन है? Chief justice of Uttar Pradesh high court, तो कौन है? गोविंद माथुर, गोविंद माथुर, जी माथुर। यूपी के वर्चुअल कोर्ट मतलब वर्चुअल कोर्ट्स के थ्रू काम करने वाला यूपी पहला राज्य बना है। तो वैसे कोई क्वेश्चन क्या मैंने आपको बताए थे, geo tag community kitchen, geo tag community kitchen UP ने ही अभी थोड़े दिन पहले शुरू किए था, शुरू किया था जियो टैग कम्युनिटी किचन, जिसमें बहुत सारे लोगों को खाना मिला करेगा, खाने खाना पहुंचाया जाएगा। ठीक है, याद होगा जियो टैग कम्युनिटी किचन के बारे में आपको बताया था। यूपी ने ही पूल टेस्टिंग शुरू की है, जिसमें पूल टेस्टिंग में क्या कोविड नाइन्टीन के 10 सैंपल को टेस्ट किया जाएगा, 10 में से एक भी अगर निगेटिव है तो दसों को निगेटिव मान लिया जाएगा, और अगर एक भी पॉजिटिव है तो फिर इंडिविजुअल उन कोविड नाइन्टीन के लिए जो एक सैंपल सैंपल का भी मतलब ये रिजल्ट पॉजिटिव आया है तो फिर दसों की अलग-अलग टेस्टिंग होगी, दसों लोगों की अलग-अलग उनका जो सैंपल है अलग-अलग टेस्टिंग होगी। तो यही पूल टेस्टिंग थी, ये भी यूपी ने ही शुरू की है। ठीक, यूपी के चीफ मिनिस्टर कौन है? योगी आदित्यनाथ। आनंदीबेन पटेल गवर्नर। अशोका ब्रिज राजकीय ब्रिज है, पलाश राजकीय पुष्प, सारस राजकीय पक्षी, बारहसिंघा राजकीय पशु। एक बात सुनिए फ्रेंड्स, ये जो अभी सी I S F ने ई कार्यालय बनाया है ऐप फाइल्स रेगुलेशन ट्रांसफ़र के लिए, तो ये सी I S F की स्थापना सुन लीजिए कब हुई थी, स्टैब्लिशमेंट हुआ था इसका 1969 में और राजेश रंजन इसके सीईओ हैं सी I S F के। सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापना और राजेश रंजन सीईओ हैं। दूसरी चीज़ एक बात ये कि Jio community Jio community kitchen जो यूपी में स्टैब्लिश हुए थे, तो वो यूपी गवर्नमेंट ने जियो कम्युनिटी किचन को जो स्टैब्लिश किया है, तो वो किसके साथ उसके लिए टाई अप यानी एग्रीमेंट किया था? तो टाई अप किया है गूगल के साथ, यानी समझौता किसके साथ किया? गूगल। गूगल के साथ मिलकर यूपी गवर्नमेंट ने शुरू किए Jio geo tag community kitchen UP में। गूगल के साथ मिलकर शुरू किए गए हैं, इतना ज़रूर याद रखिएगा। गूगल के सीईओ कौन है? तो सुंदर पिचाई, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में भी टेली टेलीमेडिसिन सर्विस को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो पंजाब गवर्नमेंट ने। टेलीमेडिसिन सर्विस, टेलीमेडिसिन सेवा, यानी कि अगर लॉकडाउन में किसी से पूछा जाए तो मोस्टली लोग क्या एक एक्सक्यूज़ देते हैं, हम मतलब नहीं, मान लीजिए बात तो सच्ची होती है, लेकिन इस चीज़ का यूज़ कभी-कभी गलत होता है कि हाँ जी हमें दवा लेनी है, मेडिसिन लेनी है या कुछ मेडिसिन की ज़रूरत है। तो इस तरीके से लॉकडाउन का रूल बार-बार कोई ब्रेक ना हो, लोग लॉकडाउन को प्रॉपर फॉलो करें पंजाब के, तो यही सोच के पंजाब राज्य सरकार ने टेलीमेडिसिन सेवा, टेलीमेडिसिन सर्विस को शुरू किया है। आपको जो दवा चाहिए आप ऑर्डर कीजिए, आपको नंबर वहाँ पे दे रखा होगा या आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं या उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आपको वो दवा घर पे पहुंचाई जाएगी, यानी दवाओं की होम डिलीवरी, आप जो दवा कहेंगे उसकी होम डिलीवरी आपको दी जाएगी। और यही है टेलीमेडिसिन सेवा। आप घर पे रहें, हम आपको दवा पहुंचाएँगे, ठीक। तो वो लेकर जब दवाओं की डिलीवरी देंगे, घर पे दवा आएगी, उसके बाद आप पेमेंट कर दें उनका, तो जो दवा आप चाहते हैं उसका पेमेंट आप करें, करके आप दवा ले लें, लेकिन दवा की होम डिलीवरी होगी। तो यही है टेलीमेडिसिन सेवा और इसी को पंजाब राज्य सरकार ने शुरू किया है। ये एक और ने शुरू किया था, एक राज्य सरकार ने, और इससे पहले मैंने आपको बताया है, अगर आपको याद है तो प्लीज़ ज़रूर बताइए किस राज्य सरकार ने टेलीमेडिसिन सर्विस को शुरू किया था। अभी पंजाब राज्य सरकार ने शुरू किया है, तो ये अगर आपको याद है इससे पहले और किसने शुरू किया था तो ज़रूर बताइएगा। पंजाब, पंजाब की गवर्नर कौन है? बीपी सिंह बदनौर। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? कैप्टन अमरिंदर सिंह, ठीक। और पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। और चंडीगढ़ किसकी और कैपिटल है? हरियाणा की। चंडीगढ़ और है क्या? चंडीगढ़ यूटी भी है, यूनियन यूनियन टेरिटरी भी है और हरियाणा पंजाब की कैपिटल भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी खाद्यान्न की होम डिलीवरी के लिए कौन सा ऐप शुरू किया गया है? हाल ही में किस राज्य ने खाद्यान्न की होम डिलीवरी के लिए एक ऐप शुरू किया है? हाल ही में किस राज्य ने खाद्यान्न की होम डिलीवरी के लिए एक ऐप लॉन्च किया है? तो झारखंड ने झारखंड ने फ़ूड होम डिलीवरी, खाद्यान्न की होम डिलीवरी के लिए एक ऐप शुरू किया है। क्या नाम है? झारखंड बाज़ार। झारखंड बाज़ार ये मतलब एक ई ऐप है, ऑनलाइन आप उसका, आप जो भी खाद्यान्न है, जो भी फ़ूड है, जो भी आपको अनाज फ़ूड चाहिए, ज़रूरत का जो भी सामान है, उसकी होम डिलीवरी आपको बिल्कुल दवाओं की तरह घर पे दी जाएगी। जैसे अभी पंजाब ने शुरू किया था, वो टेलीमेडिसिन था, ये खाद्यान्न। तो खाद्यान्न होम डिलीवरी यानी फ़ूड रिगार्डिंग जो भी आपको, जो भी रिक्वायरमेंट है आपकी, चाहे वो आपको कच्चा पक्का जो भी है, जैसा फ़ूड चाहिए, खाद्यान्न यानी अनाज चाहिए, वो तमाम चीज़ें आपको घर पे होम डिलीवरी दी जाएगी। और ये झारखंड बाज़ार का, झारखंड बाज़ार, झारखंड बाज़ार का ऐप इसके लिए लॉन्च किया है झारखंड ने। आपको वो ऐप इंस्टॉल करना होगा और उस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद वहाँ से ऑर्डर करें और आपको वो तमाम चीज़ें घर पे उपलब्ध करवाई जाएँगी बाय होम डिलीवरी। ये चीज़ झारखंड बाज़ार ऐप। और टेलीमेडिसिन सेवा क्या थी, वो भी उसके लिए एक टेलीमेडिसिन सर्विस ऐप है, उसके थ्रू दवाएँ, वो पंजाब सरकार का है। तो अब ये खाद्यान्न के होम डिलीवरी के लिए झारखंड बाज़ार झारखंड ने, झारखंड के कौन है? हेमंत सोरेन। कौन है हेमंत सोरेन? चीफ मिनिस्टर। और उनका नाम क्या है? द्रौपदी मुर्मू गवर्नर है। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड का एक बहुत फेमस नेशनल पार्क है हजारीबाग। कौन सा? हजारीबाग। और एक और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मैंने शायद पहले बताया था आपको, दोबारा सुन लीजिए, Dalma, Dalma wild life sanctuary और हजारीबाग। और ये मैंने आपको सब वहाँ पे भी बताया है जो दूसरे वीडियोस बनाए हैं नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व के। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का एक वीडियो रह गया है उसमें बनाने के लिए, वो भी मैं आपको आज या कल के अंदर देने का सोच रही हूँ बनाकर। बिल्कुल मैं कल ही देने वाली थी, इंशाल्लाह आज कंप्लीट कर दूंगी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। हाल ही में अभी ऑपरेशन कैलेंडर किसने लॉन्च किया है? हाल ही में अभी ऑपरेशन कैलेंडर किसने लॉन्च किया है? ऑपरेशन कैलेंडर तो ये ये लॉन्च किया है हमारे प्रेजेंट टाइम के एमएचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने। हमारे प्रेजेंट टाइम के एमएचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने ऑपरेशन कैलेंडर लॉन्च किया और स्टूडेंट्स के लिए है। किसके लिए? स्टूडेंट्स के लिए है ऑपरेशन कैलेंडर। और ये एनसीईआरटी के साथ मिलकर शुरू किया है ऑपरेशन कैलेंडर। किसने? किसने? एमएचआरडी ने। तो हमारे एमएचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक Ministry of human resource development minister कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। इन्होंने NCERT National Council of Education Research and Training National Council of Education Research and Training NCERT के साथ मिलकर स्टूडेंट्स के लिए एक operation calendar operation calendar launch कर दिया है। अब है क्या कि स्टूडेंट्स घर पे ही रहें, लॉकडाउन को फॉलो करते हुए, लॉकडाउन का पालन करते हुए घर पे रहें, लेकिन कंटिन्यूटी के कंटिन्यूटी के साथ स्टडी करें। तो स्टूडेंट घर पे ही रहें और कंटिन्यूटी के साथ स्टडी करें, इसके लिए क्या ऑपरेशन कैलेंडर एनसीईआरटी के साथ मिलकर एमएचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने शुरू कर दिया है। ठीक है, चले आगे चलते हैं। क्वेश्चन देखिए, हाल ही में, हाल ही में अभी क्वेश्चन ध्यान से सुनिए। हाल ही में अभी किसने अपना, किस देश ने अपना मंगल mission Tianwen first Tianwen first launch किया है? हाल ही में किस देश ने अपना मंगल मिशन फ़र्स्ट, क्या मंगल मिशन क्या नाम है? ध्यानवीन फ़र्स्ट ध्यानवीन फ़र्स्ट। हाल ही में किस देश ने अपना मंगल मिशन ध्यानवीन फ़र्स्ट लॉन्च किया है? तो लॉन्च किया है चाइना ने। चाइना की स्पेस एजेंसी है C N S A, China National Space Agency C N S A. तो सी एन एस ए ने अभी मंगल मिशन चाइना का लॉन्च कर दिया है। और क्या नाम है इसका? सी ध्यानविन फ़र्स्ट। क्या नाम है? ध्यानवीन फ़र्स्ट। अब मुझे सी एन एस ए से एक बात याद आई कि मैं आपको अक्सर इसरो के बारे में बताती रहती हूँ। इसरो इसरो किसकी ये स्पेस एजेंसी है अपने इंडिया की, और सी एन एस ए अभी क्या चाइना की। तो चाइना की स्पेस एजेंसी ने चाइना के, चाइना का, चाइना ने यानी अपना मंगल मिशन लॉन्च कर दिया है। और ये मंगल मिशन जो लॉन्च किया इसका नाम क्या है? ध्यानवीन फ़र्स्ट, याद रखिएगा। चाइना की बात करते हैं 2022 के विंटर ओलंपिक, 2021 के यानी 2020 के ही एशियन गेम्स और 2021 के एशियन यूथ गेम्स, ये चाइना में होने हैं। चाइना ने अपनी ये digital currency electronic payment DCEP भी अभी शुरू की है। ये सारी बातें आप याद रखिएगा। चाइना की कैपिटल बीजिंग है, करेंसी रेनमिनबी है और Xi Jinping president of China है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में अभी किसने हाई प्रेशर वाला वेंटिलेटर वेटल बना दिया है? हाल ही में अभी किसने एक नया वेंटिलेटर हाई प्रेशर वाला वेटल बनाया है? हाल ही में किसने एक नया हाई प्रेशर वाला वेटल नाम का वेंटिलेटर बनाया है? तो नासा यूएसए ने। नासा यूएसए नासा यूएसए की, अभी देखिए अमेरिका की स्पेस एजेंसी कौन सी है? नासा। अमेरिका की कौन सी हुई? NASA. NASA National Aeronautics Space Agency, National Aeronautics Space Administration, माफ कीजिए एजेंसी नहीं, administration, National Aeronautics Space Administration, nation national Aeronautics National Aeronautics Space Administration, क्या है? National Aeronautics Space Administration. Space Administration से पहले क्या है? नेशनल एरोनॉटिक्स। तो ये National Aeronautics Space Administration NASA America की स्पेस एजेंसी है और इसी ने अभी क्या बनाया है? हाई प्रेशर वाला कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स के लिए एक वेंटिलेटर जिसका नाम है वेटल। क्या है? वेटल। वेटल नाम का एक वेंटिलेटर बनाया है। ये हाई प्रेशर वाला है, कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स के लिए इसको बनाया है नासा ने। देखिए कुछ पेशेंट्स की कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल यानी सीरियस होती है और कुछ की कम सीरियस होती है। तो जो कम सीरियस वाले पेशेंट हैं उनके लिए इस वेंटिलेटर यानी वेटल का यूज़ किया जाएगा ताकि जो क्रिटिकल कंडीशन वाले पेशेंट हैं उनको जो वेंटिलेटर्स की कमी हो रही है वो सीरियस कंडीशन वाले पेशेंट्स को तमाम वेंटिलेटर मिल सके और जिनको कम, थोड़ी सी कम दिक्कत है सांस लेने में, उनको वेटल का प्रयोग करके बचाया जा सके। कुल मिला के जो अमेरिका का मोटो है यानी उद्देश्य है वो क्या है? कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स की जान हानि से, पेशेंट्स को जान हानि से बचाना यानी उनकी लाइफ को सिक्योर करना। तो जो वेटल से जिनको थोड़ी सी कम प्रॉब्लम है ब्रीदिंग में, तो सांस लेने में, उनको ये इससे बचा लिया जाएगा और जो बाकी वेंटिलेटर्स हैं उनसे जो क्रिटिकल कंडीशन, जो सीरियस कंडीशन वाले कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स हैं उससे उनको बचा लिया जाएगा। तो कुल मिला के नासा ने एक, एक अच्छा कदम उठाया और इस वेटल नाम के हाई प्रेशर वेंटिलेटर को कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए डेवलप किया है। नासा ने ही अभी आपको बताया था पृथ्वी की तरह दिखने वाला एक उपग्रह, क्या नाम था? एक्सो केपलर सोलह सौ उनचासी कैप्स एक्सो प्लानेट, क्या था? एक्सो प्लानेट केपलर सोलह सौ उनचास सी। ये पृथ्वी की तरह दिखने वाला उपग्रह, क्या पृथ्वी की तरह दिखने वाला उपग्रह, यही ये नासा ने अभी बनाया था, मतलब सॉरी खोजा था, खोजा था, बनाया नहीं खोजा था। नासा ने अभी डिस्कवर किया था कौन सा पृथ्वी की तरह दिखने वाला उपग्रह, क्या नाम इसका? एक्सोप्लानेट केपलर सोलह सौ उनचास सी।
Exoplanet Kepler one six four nine one six four nine C exoplanet one six four nine C exoplanet one six four nine C और लेकिन one six four nine C से पहले लगा लें एक चीज़ कैपलर, ताकि आपको याद रहे। तो इतना याद रख लें कम से कम, इतना बड़ा ना कर पाए तो। एक्सोप्लानेट केपलर सोलह सौ उनचास सी, सोलह सौ उनचास हिंदी में याद रखें। एक्सोप्लानेट केपलर 1649 सी, ये पृथ्वी की यानी अर्थ की तरह दिखने वाला एक उपग्रह है, ठीक है। एक्सोप्लानेट से समझ रहे होंगे। ये नासा ने अभी इसको डिस्कवर किया। नासा ने ही स्टडी ऑफ सन के लिए यानी सूर्य अध्ययन के लिए क्या बनाया है, एक सनराइज मिशन, सनराइज मिशन बनाया। Sunrise mission study of sun के लिए नासा ने बनाया। ये दो बड़ी बड़ी अचीवमेंट अभी नासा ने गेन की। और अभी तीसरी एक और अचीवमेंट कि नासा ने वेटल नाम का high pressure ventilator Covid nineteen patients के लिए बनाया है, ताकि थोड़ी सी जिनको कम प्रॉब्लम है ब्रीदिंग में उनकी जान को बचाया जा सके। नासा की full form National Aeronautics Space Administration. NASA का मोटो क्या है? For the benefit of all. NASA की स्थापना कब हुई? स्टैब्लिशमेंट हुआ 1958 में और हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी। नासा जिसे बताया NASA National Aeronautics Space Administration, तो एडमिनिस्ट्रेशन है तो एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? एडमिनिस्ट्रेटर है जिम ब्रिडनेस्टीन। कौन है? Who is the administrator? तो एडमिनिस्ट्रेटर है जिम ब्रिडनेस्टीन, जिम ब्रिडनेस्टीन। हाल ही में क्वेश्चन देते हैं नेक्स्ट। तो एक बात ये सुनिए, हमने आपको अमेरिका की स्पेस स्पेस एजेंसी का नाम भी बार बार बताया है, बार बार। इंडिया की स्पेस एजेंसी की बात भी अक्सर होती रहती है। और मैंने वैसे आपको चाइना, जापान वगैरह की स्पेस एजेंसी एजेंसीज के भी नाम बताए हैं, तो इसको रिवाइज कर लीजिए। अभी आपको चाइना का बताया था सी एन एस ए, और एक मैंने अभी अमेरिका का बताया नासा, और एक इसरो अपने इंडिया की हो गई, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और एक और मैंने आपको बताया था थोड़े दिन पहले ही JAXA, JAXA J A S J A X A, J A X A, क्या जापान एक्सप्लोरेशन स्पेस एजेंसी, ठीक। तो ये नासा में बस याद रखिएगा एजेंसी नहीं एडमिनिस्ट्रेशन है, तो ये सब ये रिवाइज करते रहिए प्लीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस देश ने एफडीआई पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाया है? हाल ही में अभी किस देश ने एफडीआई पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाया है, यानी एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पर बैन लगा दिया है। किसने, किस देश ने? तो अपने देश भारत ने। अपने देश भारत ने जितना इन्वेस्ट एफडीआई हुआ है वो ठीक है, लेकिन अभी क्या है, प्रतिबंध यानी बैन लगा दिया है एफडीआई पर। अतिरिक्त इसी को कहते हैं कि बैन लगा दिया है अभी एफडीआई के ऊपर। किसने? अपने देश भारत ने। क्यों लगाया है? देखिए, अपने इंडिया की इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ख़राब है कोविड नाइन्टीन के कारण, और आपको पता है चाइना की कंडीशन बहुत ही बेहतर है इकोनॉमिक कंडीशन। तो जब ये एफडीआई पर बैन लगाया गया, यानी एफडीआई पर अतिरिक्त बैन लगा दिया गया है, तो एक चाइना ने एक स्टेटमेंट दे दिया था। स्टेटमेंट क्या दिया था कि इंडिया ने ये डब्ल्यू एच ओ के रूल्स के अगेंस्ट किया है, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो रूल हैं उसके ख़िलाफ़ किया है ये काम भारत ने कि एफडीआई पर अतिरिक्त बैन लगाया है। यानी कि अतिरिक्त क्यों, क्या मतलब इसका अतिरिक्त कि अब तक, अब तक जो हुआ वो हुआ है, लेकिन फ़िलहाल अभी इसको बैन कर दिया गया एफडीआई को। तो ये स्टेटमेंट आया किसका? चाइना का। बस चाइना का ही आया और किसी का नहीं। तो अब चाइना की इकोनॉमिक कंडीशन तो बहुत बेहतर है, आपको पता है। अभी कुछ दिन में मैंने बताया था कि जितनी सबकी इकोनॉमी मतलब जीडीपी रेट गिरी है, उतनी चाइना की उतनी नहीं गिरी, ठीक। तो चाइना की कंडीशन बेहतर है। अब चाइना ने अभी थोड़े दिन पहले एचडीएफसी में 1.01 परसेंट की हिस्सेदारी भी ख़रीदी है, यानी H D F C bank में शेयर ख़रीद लिया 1.01 परसेंट का। अब ये चाइना ने ख़रीद लिया। अब ये भी तो हो सकता है ना कि अगर भारत बैन ना करे एफडीआई पर, तो ये बाहर, ये चाइना तो बहुत सारी कंपनों, कंपनीज में शेयर खरीद लेगा, बहुत सारी कंपनीज में हिस्सेदारी खरीद लेगा चाइना। आज एक दशमलव पॉइंट ज़ीरो वन मतलब one point zero one percent की हिस्सेदारी एच डी एफ सी में है चाइना की। इस तरह से चाइना के पास पैसा है तो वो पैसे का इस्तेमाल करेगा और बहुत सारी कंपनीज में शेयर खरीद लेगा, हिस्सेदारी खरीद लेगा। तो इससे क्या होगा कि जो भारत में जो चाइना का जो इफ़ेक्ट है, जो प्रभाव है, वो बढ़ जाएगा। तो ये प्रभाव बढ़ जाएगा बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा का मतलब कम से कम इफ़ेक्ट बढ़ जाएगा ना भाई। जब आपने कहीं पर ज़्यादा निवेश कर दिया, कई सारी कंपनीज में आपकी हिस्सेदारी हो गई, तो जाहिर सी बात है आपका इफ़ेक्ट नहीं बढ़ेगा, वहाँ इफ़ेक्ट बढ़ जाएगा। तो इसीलिए कि भारत की कंडीशन से जो इकोनॉमिक कंडीशन है, इसका कोई फ़ायदा उठाते हुए कोई नई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो, तो इसीलिए भारत ने बैन कर दिया है, ताकि चाइना बहुत सारी कंपनीज में, जो बहुत सारी कंपनी है उनमें एफडीआई ना लगा सके। तो इसीलिए अभी बैन कर दिया है अपने देश भारत ने। किसको? अतिरिक्त एफडीआई, अतिरिक्त एफडीआई को अभी, ठीक है। तो ये चाइना ने।
ये सब जानते हैं कि चाइना के पास उतना भी पैसा है, ये सब जानते हैं सारे न्यूज़ में कितनी इकोनॉमिक इकोनॉमिक जो लॉस है वो चाइना का नहीं हुआ, और चाइना ने हिस्सेदारी भी खरीदी है और चाइना ने ये स्टेटमेंट भी दिया है। तो सीधा सीधा ये लॉजिक लगा सकते हैं कि भाई बहुत सारी कंपनी में शेयर खरीद सकता है चाइना, जिससे कि इफेक्ट बढ़ जाएगा। इसलिए इंडिया ने ये बेहतर किया है कि अतिरिक्त एफडीआई को बैन कर दिया। ठीक, ये चीज़ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। क्वेश्चन देखिए, हाल ही में पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत, पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत अभियान की शुरुआत किसने की है? पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत अभियान की शुरुआत किसने की है? तो ये की है टाटा ट्रस्ट ने। पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत की किसने? टाटा ट्रस्ट ने शुरुआत की है। जो ग्रामीण लोग हैं वो स्वस्थ रहें और स्वस्थ रहने की जो पॉसिबल जो पॉसिबल मतलब उनको हेल्प है, जो फैसिलिटीज़ हैं, जो प्रदान की जानी चाहिए, वो तमाम फैसिलिटीज़, वो तमाम हेल्प ग्रामीण लोगों को स्वस्थ रहने में की जाए। एक तो ये, दूसरा ये कि जो ग्रामीण लोगों के स्वस्थ यानी हेल्दी रहने का तरीका है, उस तरीके में कोई डेवलपमेंट की ज़रूरत है, कुछ चेंजेस की ज़रूरत है, तो उस मेथड को, उस वे को बेहतर बनाया जाए। इन तमाम दोनों बातों को सोचते हुए, इन दोनों बातों को क्या नंबर एक क्या कि ग्रामीण लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा स्वस्थ रखा जाए, उनको जो फैसिलिटीज़ या जो कुछ मतलब हेल्प चाहिए वो उनको दी जाए। दूसरा क्या, दूसरा ये कि जो मेथड्स हैं मतलब ग्रामीण लोगों के, विलेज के लोगों के हेल्दी रहने के जो मेथड्स हैं, तो उन तमाम मेथड्स में कहीं इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है या फिर इम्प्रूवमेंट की क्या उन तरीक़ों को डेवलप करने की ज़रूरत है, तो वो तरीक़ों को डेवलप्ड बनाया जाए। इसीलिए भी टाटा ट्रस्ट ने पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत नाम का अभियान चलाया है। पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत नाम का अभियान चलाया किसने? टाटा ट्रस्ट ने। टाटा ट्रस्ट का है ये पाँच कदम कोरोना मुक्त भारत, ग्रामीण लोगों के स्वस्थ रहने और उनके स्वस्थ रहने के तरीके को बेहतर बनाने के लिए, बस इतना याद रखना है। लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में होम क्वारंटीन किए जाए किए जाने वाले पेशेंट, कोविड नाइन्टीन के होम क्वारंटीन किए जाने वाले पेशेंट्स के लिए इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड की घोषणा किस देश ने की है? हाल ही में कोविड नाइन्टीन पेशेंट के कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स के होम क्वारंटीन रूल ब्रेक के लिए या होम क्वारंटीन के संबंधित इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड की घोषणा किस देश ने की है? तो देखिए क्वेश्चन सुनिए, इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड की घोषणा किस देश ने की है?
ऐसे कोविड नाइन्टीन के पेशेंट यानी कोरोना वायरस के पेशेंट जो होम क्वारंटीन किए गए हैं, और अगर वो होम क्वारंटीन किए किए गए या जहाँ भी किए गए, ना कि सिर्फ होम क्वारंटीन, मान लीजिए किसी वार्ड में क्वारंटीन किया गया है, तो जो क्वारंटीन यानी उनको जो क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया है, तो उस क्वारंटाइन सेंटर के रूल अगर वो ब्रेक करते हैं, क्वेश्चन क्या था, किस देश ने क्वारंटाइन क्वारंटाइन सेंटर्स में कोविड नाइन्टीन के रहने वाले पेशेंट्स के लिए इलेक्ट्रिक रिस्टबैंड की नोटिफिकेशन या घोषणा जारी की है? तो साउथ कोरिया ने। किसने? साउथ कोरिया ने। साउथ कोरिया में जो क्वारंटाइन सेंटर में कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स रखे गए हैं, चाहे वो होम क्वारंटाइन हो या फिर क्वारंटाइन सेंटर में हो, कोई भी क्वारंटाइन सेंटर हो, तो अगर वो रूल को ब्रेक करेंगे, एक भी रूल ब्रेक करेंगे, तो क्या होगा कि उनके हाथ में इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड बाँध दिया जाएगा। इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड यानी एक कलाई पर जो बैंड बांधते हैं, इलेक्ट्रिक का होगा वो, और उसमें क्या होगा कि जैसे ही वो रूल को ब्रेक करेंगे तुरंत नोटिफिकेशन उनके बारे में सरकार के पास जाएगी, सरकार के पास जाएगी कि उन्होंने अपना क्वारंटीन सेंटर एरिया क्रॉस किया है या उसका कोई रूल ब्रेक किया है, I am sorry, उसके यानी कि क्वारंटीन सेंटर का कोई रूल ब्रेक किया है या कोई भी रूल ब्रेक किया है या ज़रा सा भी कोई एरिया क्रॉस किया है, तो उसके देखते हुए, सेफ्टी को देखते हुए ये इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड, रिस्ट कहते हैं कलाई को, electric wrist band South Korea की सरकार बाँध देगी ऐसे लोगों का जो एक भी रूल को ब्रेक करते हैं, और अगर वो दोबारा ऐसा करेंगे तो सरकार के पास यानी गवर्नमेंट के पास जानकारी तुरंत पहुंचेगी उन पेशेंट्स के रिगार्डिंग। तो यही इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड की नोटिफिकेशन जारी की है किसने? साउथ कोरिया ने कोविड नाइन्टीन पेशेंट जो क्वारंटीन किए गए हैं उनके संबंधित। ठीक, याद रखिएगा। क्वेश्चन क्या था समझ गए ना? कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन पेशेंट जो क्वारंटीन किए गए हैं उन पेशेंट्स के लिए, उन पेशेंट्स के इलेक्ट्रिक रिस्ट बैंड की घोषणा किसने की है? तो साउथ कोरिया के चीफ मिनिस्टर, वो sorry I am sorry, South Korea के प्रेसिडेंट, साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट, साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट ने क्या एक रूल निकाल दिया कि कोई भी पेशेंट रूल को ब्रेक करेगा, क्वारंटीन रूल को, तो वो जो है उनके लिए उनके हाथ में बैंड बाँध दिया जाएगा, इलेक्ट्रिक रिस्टबैंड, और नोटिफिकेशन तुरंत सरकार के, सरकार के यानी गवर्नमेंट के पास पहुंचेगी ऐसे लोगों की। साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट कौन हो गए?
साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट हो गए मून जे इन, जो दोबारा बने हैं, Moon Jae in. South Korea की करेंसी क्या है? South Korean won, South Korean won. South Korea की कैपिटल क्या है? साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल। क्या है? सियोल। और electric wrist band COVID nineteen home sorry COVID nineteen quarantine rules को ना ब्रेक करें पेशेंट, इसलिए लाया गया है। ठीक, तो ये था दोस्तों आज का ये current affair. कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। एक वीडियो मैं आपको पक्का दूंगी बना के, आज मैं कल देने वाली थी, I am so sorry उसके लिए। आज दूसरे वीडियो में मिलेगा, इसको ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए, लाइक शेयर कीजिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching.